दोस्तों, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में ऐसी कई फिल्में रही जो म्यूजिकली तो हिट रही, लेकिन फिल्म कमर्शियली बुरी तरह फ्लॉप साबित हुई। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साल 1982 की ऐसी एक फिल्म के बारे में जिसका म्यूजिक तो काफ़ी पॉपुलर और फेमस उन दिनों हुआ था, लेकिन फिल्म बुरी तरह पिट गई और इस फिल्म के पिट जाने के भी कई कारण रहे थे। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Bollywood Unboxing पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम फिल्मों से जुड़ी अंदर की बातें आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साल 1982 के अक्टूबर महीने की 22 तारीख को रिलीज फिल्म Star के बारे में। दोस्तों, इस फिल्म का बजट काफ़ी ज़्यादा होने के साथ साथ इससे उम्मीदें कुछ ज़्यादा ही की जा रही थी, क्योंकि इस फिल्म में लीड कलाकार थे नए नए Star बने कुमार गौरव और इस फिल्म में म्यूजिक दे रहे थे superstar music director Biddu. British Indian singer, song writer, composer और music producer Biddu Appaiah famous हुए थे फिल्म कुर्बानी के गीत आप जैसा कोई मेरी ज़िंदगी में आए से। इस गीत को उन्होंने पाकिस्तानी singer nazia hassan से गवाया था। कमाल की बात तो ये थी कि इस फिल्म Star के producer, story writer, screen play writer और म्यूजिक डायरेक्टर Biddu ही थे। तो दोस्तों, आइए आगे जानते हैं आखिरकार यह फिल्म खराब कास्टिंग और खराब स्क्रिप्ट की वजह से कैसे बुरी तरह फ्लॉप साबित हुई। दरअसल इस फिल्म के डायरेक्टर थे vinod pandey, जो कि इससे पहले एक बार फिर जैसी आर्ट फिल्म बना चुके थे। अभिनेता शेखर सुमन को धारावाहिक रिपोर्टर से घर घर तक पहुंचाने वाले डायरेक्टर यही vinod pandey थे। vinod pandey को इस फिल्म Star का डायरेक्शन मिलने की भी एक अलग कहानी है। सभी जानते थे कि vinod pandey एक आर्ट फिल्म डायरेक्टर हैं। vinod pandey एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म लंदन में भारत भी बना चुके थे और वे लगभग 15 साल तक लंदन में रह भी चुके थे। वहीं Biddu Appaiah फिल्म कुर्बानी के हिट हो जाने के बाद एक फिल्म खुद बनाना चाहते थे। उन्हें जब फिल्म बनाने के लिए एक डायरेक्टर की ज़रूरत पड़ी तो उन्होंने लंदन में ही इंडियन डायरेक्टर की तलाश शुरू कर दी। Biddu Appaiah से जब vinod pandey की मुलाकात हुई तब vinod pandey ने जीन्स पहनी हुई थी। दोस्तों, यह वह समय था जब कम ही लोग जीन्स पहना करते थे। Biddu Appaiah ने उन्हें स्टाइल में देखकर मन ही मन ये मान लिया कि यह डायरेक्टर एक स्टाइलिश फिल्म बना सकता है। इस फिल्म Star के मुख्य और सहायक कलाकार थे कुमार गौरव, रति अग्निहोत्री, राज किरण, पद्मिनी कोल्हापुरे, सईद जाफरी, ए के हंगल, दीना पाठक, राजा बुंदेला, रविंद्र कपूर, बॉब केस्टो, यूसुफ खान, यूनुस परवेज और गेस्ट अपीयरेंस में राजेंद्र कुमार, vinod pandey और खुद फिल्म के प्रोड्यूसर Biddu Appaiah.
ए,
मी
इधर आओ। क्या नाम है तुम्हारा?
Biddu.
आउट! तुम्हारी छुट्टी।
कहाँ जाऊंगा मैं? मेरा कॉन्ट्रैक्ट तो आपके साथ है।
कॉन्ट्रैक्ट? मिस्टर दलाली?
Yes sir.
इसको किचन में प्लेटें धोने का काम दे दो।
जी सर।
जी, मैं एक सिंगर हूँ।
आउट!
सबसे पहले इस फिल्म में Biddu Appaiah पाकिस्तानी singer nazia hassan और उनके भाई जोहेब हसन को कास्ट करना चाहते थे, लेकिन उन्होंने एक्टिंग करने से मना कर दिया। दोस्तों, इस फिल्म को बनाने का विचार Biddu Appaiah को रातों रात आया था। उन्होंने इंग्लिश में इसकी स्क्रिप्ट लिखी, तभी उन्हें याद आया कि उनकी मां ने उन्हें एक लेटर लिखकर कहा था कि भारत में एक युवा एक्टर है जो बिल्कुल Biddu जैसा ही दिखाई देता है। उस हीरो की अभी-अभी एक फिल्म रिलीज़ हुई है और एक बहुत बड़ी हिट साबित हुई है।
दोस्तों, ये अभिनेता थे कुमार गौरव और फिल्म थी लव स्टोरी, जो कि फरवरी 1981 में रिलीज हुई थी। Biddu अपैया ने लंदन में कुमार गौरव के साथ मीटिंग करने की व्यवस्था भी कर ली, जब कुमार गौरव अपनी फिल्म लव स्टोरी के प्रमोशन के लिए लंदन आए हुए थे। जिस दिन Biddu कुमार गौरव से होटल में मिले, संयोग ऐसा था कि उन दोनों ने उस दिन एक ही जैसे कपड़े पहने हुए थे, blue jeans, cowboy boots, leather jacket और काउबॉय कैप। Biddu को यह देखकर बहुत ही आश्चर्य हुआ कि यह कैसा कोइंसिडेंस है। यहाँ कुमार गौरव ठीक Biddu का यंगर वर्जन लग रहे थे। Biddu अपैया ने बस यह फैसला कर लिया कि फिल्म में ओनली और ओनली कुमार गौरव ही हीरो होंगे और उन्होंने इसीलिए अपने बैनर का नाम डबल बी फिल्म्स रखा था। फिल्म के डायरेक्टर vinod pandey को भी कुमार गौरव बहुत पहले से जानते थे, क्योंकि कुमार गौरव अपने स्टडी टाइम में vinod pandey से उनके ऑफिस में लंदन में मिलने जाया करते थे। दोस्तों, बात करते हैं फिल्म में उस रोल के बारे में जिसके लिए कई बड़े-बड़े कलाकारों को कॉन्टेक्ट किया गया था। फिल्म में यह रोल था फिल्म के हीरो के बड़े भाई का, जो कि काफ़ी सपोर्टिंग रोल था और फिल्म के लास्ट में हीरो की हीरोइन को भी हीरो का बड़ा भाई ही ले जाता है। मूल रूप से Biddu ने इस रोल में feroz khan को कास्ट करने के बारे में सोचा था, लेकिन फिल्म कुर्बानी के ब्लॉकबस्टर हो जाने के बाद feroz khan को ढूंढ पाना नामुमकिन सा काम था, क्योंकि वे लगातार विदेश की यात्राओं में बिजी थे। feroz khan के न मिलने के कारण vinod khanna को उस रोल में साइन किया गया। vinod khanna के फिल्म को साइन करने से फिल्म की हीरोइन रति अग्निहोत्री काफ़ी एक्साइटेड थी कि उन्हें स्क्रीन पर हैंडसम हंक के साथ रोमांस करना मिलेगा, लेकिन vinod khanna भी फिल्म को छोड़कर ओशो रजनीश की शरण में जा बैठे। vinod khanna के फिल्म छोड़ देने के बाद इस रोल के लिए raj babbar से कॉन्टेक्ट किया गया, लेकिन raj babbar kumar gaurav के लिए सहायक भूमिका नहीं करना चाहते थे। लास्ट में जाकर इस रोल के लिए अभिनेता राज किरण को साइन किया गया। हालांकि यह अभिनेता राज किरण की अभी तक की गई सबसे बेहतरीन भूमिकाओं में से एक थी, लेकिन वे vinod khanna के स्टार स्टेटस वाली छवि से यहाँ कंपेयर नहीं कर पाए। जब फिल्म रिलीज हुई तो रति अग्निहोत्री ने फिल्म के खराब प्रदर्शन का सारा दोष राज किरण के माथे मढ़ दिया। फिल्म की सबसे कमज़ोर कड़ी थी तो वह यह थी कि फिल्म की खराब स्टोरी और फिल्म में हीरो का हर बार पिट कर आना, जबकि हिंदी सिनेमा में इस समय हीरो एक साथ दस-दस गुंडों को मार देता था। फिल्म में मंजे हुए कलाकार जैसे सईद जाफरी, दीना पाठक और ए के हंगल की मौजूदगी भी कोई कमाल नहीं दिखा पाई। दोस्तों, फिल्म में हीरो के एक दोस्त का बहुत ही खास रोल रखा गया था, जो कि हीरो के लिए गाने लिखता है और उन गानों को क्लब में गाकर हीरो स्टार बन जाता है। इस खास रोल में पहले अभिनेता राकेश बेदी को साइन किया गया था, लेकिन बाद में उस रोल में अभिनेता राजा बुंदेला को कास्ट कर लिया गया। फिल्म के प्रोड्यूसर Biddu अपैया ने इस फिल्म को लगभग छः महीनों में कंप्लीट कर लिया था। वे लगातार छः महीने तक इंडिया में रहे थे और इस दौरान उन्होंने लंदन में अपना घर अभिनेता कबीर बेदी को किराए पर दे रखा था, जो कि उस समय लंदन में जेम्स बॉन्ड सीरीज की फिल्म ऑक्टोपसी की शूटिंग कर रहे थे। दोस्तों, इस फिल्म स्टार की मेकिंग में Biddu अपैया की कई कलाकारों से रिलेशन बिगड़े, जिसमें सबसे पहले नाम आता है singer parvati khan का। दरअसल फिल्म स्टार के सिनेमेटोग्राफर थे नदीम खान और इसी बेस पर Biddu ने तय किया कि parvati khan ही फिल्म के सारे गाने गाएंगी। फिल्म के बैनर डबल बी फिल्म्स और म्यूजिक कंपनी एच एम वी के साथ parvati khan ने एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था।
और पार्वती खान को एक नई सनसनी के रूप में प्रचारित भी किया जा रहा था। पार्वती खान लंदन में फिल्म स्टार के लिए गाने रिकॉर्डिंग करने के लिए पहुंची। जब वह Biddu से जाकर मिली तो Biddu के पास गायिका नाजिया हसन का एक इमरजेंसी कॉल आया। पार्वती खान को तभी लग गया कि कुछ न कुछ गलत होने वाला है। उसी रात singer parvati khan सर्दी से गंभीर रूप से बीमार पड़ गई। Biddu ने न तो उन्हें हॉस्पिटल भेजा और न ही डॉक्टर को होटल लेकर आए। यहाँ तक कि इस दौरान Biddu उनसे मिलने होटल भी नहीं गए। तीन दिन बाद आखिरकार Biddu parvati khan से मिलने होटल में आए और कहा कि तीन दिन के अंदर अंदर वे ठीक हो जाए, नहीं तो अपना कॉन्ट्रैक्ट वे खो देंगी। जब parvati khan की तबीयत ठीक हुई तो वे Biddu से मिलने पहुंची, लेकिन तब तक उन्हें एहसास हो गया था कि नाजिया पहले ही गाने रिकॉर्ड कर चुकी है जिन्हें parvati khan गाने वाली थी। इस घटना से parvati khan को बहुत धक्का लगा और वे डिप्रेशन में आ गई, क्योंकि उनसे एक बड़े बजट की फिल्म छीनी जा चुकी थी। parvati khan आधी रात को लंदन की सड़कों पर रोते बिलखते अपने होटल पहुंची। उन पर डिप्रेशन अभी भी बहुत हावी था। उनके कई मिलने वालों ने उनसे कहा कि उन्हें Biddu के खिलाफ कोर्ट में केस करना चाहिए, क्योंकि वे ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट साइन कर चुकी थी। लेकिन parvati khan ने ऐसा कुछ भी नहीं किया और मन महसूस कर इंडिया वापस आ गई। दोस्तों, जब फिल्म स्टार फ्लॉप हुई तो parvati khan Biddu से मिली। Biddu ने आखिरकार जो कुछ भी हुआ उस पर माफ़ी मांगी और कहा कि फिल्म के गीत नाजिया से नहीं बल्कि parvati khan से ही उन्हें गंवाने थे। हालांकि parvati khan जब बॉम्बे वापस आई थी तो दो दिन बाद ही एच एम वी के अनिल सूद ने उन्हें बप्पी लहरी के पास बुलाया था और बप्पी लहरी ने उन्हें फिल्म डिस्को डांसर ऑफर की तो parvati khan ने यह फिल्म साइन कर ली। और सभी दर्शक तो जानते ही हैं कि फिल्म डिस्को डांसर का म्यूजिक कितना बड़ा हिट म्यूजिक रहा था। दोस्तों, जब फिल्म स्टार बनकर पूरी हो गई तब इसके प्रीव्यू के लिए फिल्म की पूरी टीम के अलावा कुमार गौरव के पिता राजेंद्र कुमार को भी बुलाया गया। फिल्म के प्रीव्यू को देखने के बाद यह एहसास हुआ कि फिल्म में कुछ सीन तो बहुत ही बेहतर बने हैं, लेकिन कुछ सीन में एक्टर्स ने काफ़ी ओवर एक्ट किया है। फिल्म का सब्जेक्ट यंग जनरेशन के ऊपर रखा गया था और गाने भी उसी हिसाब के डाले गए थे, लेकिन फिल्म को देखने के बाद Biddu को भी समझ में आ गया कि खामियां कहाँ रह गई है। फिल्म का हीरो हर जगह अपनी जंग हार जाता है सिवाय गाने के शो के, और अभिनेता राज किरण फिल्म के धाकड़ विलेन जैसे यूसुफ खान और बॉब केस्टो के मिनटों में छक्के छुड़ा देते हैं। हालांकि अभिनेता राजेंद्र कुमार ने Biddu को फिल्म की मेकिंग के समय काफ़ी समझाया भी था कि फिल्म कैसे बनाई जाती है, लेकिन बाद में कुछ एक्स्ट्रा एडिटिंग भी फिल्म के कुछ काम ना आ सकी। Biddu अपैया शुरू से ही इस फिल्म को एक ब्लॉकबस्टर फिल्म मान रहे थे और उन्होंने इस फिल्म के सीक्वल सुपरस्टार को बनाने का ऐलान भी कर दिया था, लेकिन इस फिल्म की दशा बॉक्स ऑफिस पर देखकर सुपरस्टार नहीं बनाना उन्होंने उचित समझा। फिल्म का एक और माइनस पॉइंट ये रहा कि चरित्र अभिनेता सईद जाफरी को इस फिल्म में एज ए लीड विलन पेश किया गया था। दोस्तों, फिल्म स्टार की हीरोइन थी रति अग्निहोत्री, जिनका सिलेक्शन फिल्म के लिए Biddu ने रति अग्निहोत्री की फोटो एक मैगजीन में देखने के बाद किया था। हालांकि यहाँ विवाद रति अग्निहोत्री और प्रोड्यूसर Biddu के बीच भी कई हुए। Biddu रति अग्निहोत्री से इसलिए नाखुश थे क्योंकि वे फिल्म की एडिटिंग के दौरान लगातार एडिटिंग रूम में चली जाया करती थी और अपने गाने में पद्मिनी कोल्हापुरे के क्लोजअप को काउंट किया करती थी। उनका कहना था कि पद्मिनी इस फिल्म में गेस्ट अपीयरेंस में है, जिन्हें ज़्यादा क्लोजअप नहीं मिलने चाहिए।
यहीं से Biddu अपैया ने रति अग्निहोत्री को फिल्म के सीक्वल सुपरस्टार में कास्ट नहीं करने का ऐलान भी कर दिया और इसका परिणाम ये रहा कि रति अग्निहोत्री फिल्म स्टार के प्रीमियर पर नहीं पहुंची। फिल्म स्टार बनाते बनाते ही अभिनेता नसीरुद्दीन शाह और Biddu अपैया के बीच बहुत बड़ा झगड़ा हो गया। Biddu इस फिल्म के सीक्वल के लिए अभिनेता नसीरुद्दीन शाह को चाहते थे। वे फिल्म स्टार के आखिरी शॉट में दिखाई देने वाले फिल्म निर्माता की भूमिका के लिए एक अच्छे अभिनेता की तलाश में थे। स्टार के क्लाइमैक्स में ये दिखाया जाना था कि एक निर्माता स्टेज पर कुमार गौरव के पास दौड़कर आएगा और फिल्म खत्म हो जाएगी और वहीं से फिल्म के सीक्वल सुपरस्टार की स्टार्टिंग होगी। फिल्म के डायरेक्टर vinod pandey ने उनसे कहा कि अभिनेता नसीरुद्दीन शाह इस रोल के लिए परफेक्ट रहेंगे। बस यहीं से Biddu ने मान लिया कि वे नसीर को एक बड़ी कमर्शियल फिल्म ऑफर करेंगे तो नसीर उस रोल को हाथ जोड़कर स्वीकार कर लेंगे। उस रोल में नसीर की परमिशन के बिना ही Biddu ने भाईदास हॉल में नसीर को रिपोर्ट करने का एक मैसेज भिजवा दिया। नसीर वहां आए तो उन्होंने देखा कि Biddu एक काउबॉय कैप हाथ में लेकर बैठे हैं। Biddu ने तुरंत नसीर से कहा कि वे अपने कपड़े बदल लें और अपने रोल की शूटिंग करने के लिए तैयार हो जाएं। उसे उनके चेहरे का क्लोजअप चाहिए, जिसके बाद वे इस फिल्म के सीक्वल सुपरस्टार में काम कर सकेंगे, जहां उनकी एक बड़ी भूमिका रखी जाएगी। नसीर ने कहा कि उनका यह मन कर रहा है कि Biddu के द्वारा दी गई टोपी के टुकड़े टुकड़े कर कर उनके मुंह पर ही वे मार दें। नसीर गुस्सा पीकर ही रह गए और बिना पीछे देखे वहां से निकल गए। दोस्तों, फिल्म स्टार, लव स्टोरी और तेरी कसम के बाद कुमार गौरव की तीसरी फिल्म थी और Biddu की कुर्बानी के बाद दूसरी फिल्म। हालांकि इस फिल्म स्टार में नाजिया हसन का song boom boom काफ़ी सुपरहिट सॉन्ग रहा था। फिल्म के हीरो कुमार गौरव को डांस से नफरत थी, लेकिन उन्हें इस फिल्म के लिए ऐसा मजबूरन करना पड़ा था। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ-साथ हमारे चैनल BollywoodUnboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।